स्वयं आदि नारायण भी उत्पन्न हुए, इस तरह से बताए। कहाँ? इस मिथ्या के अंतर्गत में, इस सपनिक के अंतर्गत में यहाँ पर आदि नारायण को उत्पन्न कराया गया। स्वयं फिर आदि नारायण ने एक हम बहुस्वामी, मैं एक हूं फिर अनेक हो जाऊं, ऐसा इच्छा किया। तो फिर इस प्रकार से ये सारा सृष्टि के यहाँ पर उद्गम बताया। Mahamati Prannath Ji वाणी में कहते हैं कि स्वयं आदि नारायण ने जब एक हम बहुश्याम किया तो यहाँ में महाविष्णु मन, मन थे त्रिगुण, ताते थिरचर सब उत्पन्न। इस प्रकार से आदि नारायण के मन से फिर क्या हुआ, शेष नारायण का उत्पन्न हुआ। शेष नारायण के मन से फिर त्रिदेव, फिर त्रिदेव से <coughs> सारा चौदह लोक का विस्तार हुआ। इस प्रकार से भागवत के पंचम स्कंद में इसका विस्तार बताया हुआ है कि इस सृष्टि का क्रम के विषय में। तो हम यहाँ पर अब सीधा सीधा देखा जाए कि वास्तव में आदि नारायण से ही सारा सृष्टि का यह उद्गम हुआ है। तो यहाँ पर जितने भी हमने शास्त्र का, जितना ही शास्त्र हमने देखा, जो इस शास्त्र का उद्गम कहाँ से हुआ, तो इस शास्त्र का अवतरण हुआ कहाँ से? तो हम जिस प्रकार से आदि नारायण से शेष नारायण का उद्गम हुआ, शेष नारायण से फिर त्रिदेव का उद्गम हुआ, तो त्रिदेव में से भगवान विष्णु का जो दसवां अवतार है, उस दसवां अवतार में से एक अवतार भगवान व्यास जी है। तो भगवान व्यास जी के मुखारविंद से ये संपूर्ण शास्त्र का यहाँ पर अवतरण करवाया गया। विशेष करके जितना भी शास्त्र है वो सब शास्त्र यहाँ पर भगवान व्यास जी के मुखारविंद से अवतरण हुआ है। तो हम एक प्रकार से देखा जाए तो यहाँ पर धरती में आज पर जितने भी शास्त्र है, ये शास्त्र भी एक प्रकार से सपने के अंदर, इस सपने की बुद्धि से ही यहाँ पर उद्गम हुआ है। तो इसलिए उस सपनिक बुद्धि से ही आज तक धरती में क्या करने के लिए, मतलब यहाँ पर सपनिक बुद्धि से ही पूर्ण ब्रह्म परमात्मा को खोज करने की प्रयास किया गया। तो यहाँ पर इस प्रकार से आज तक धरती में सब सुपर्ण बुद्ध अटकल सो, सपना के बुद्धि से, अटकल के माध्यम से ही आज पर पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का खोज करने के प्रयास किया गया है। तो शास्त्र ने बताया है कि ब्रह्म सत्य है, तो वास्तव में सत्य ब्रह्म है कहाँ? तो आज तक इसी चीज को यहाँ पर विवेचन नहीं हो पा रहा था। तो वो विवेचन पूर्ण रूप से ब्रह्म को पूर्ण रूप से मतलब प्राप्ति करवाने का विवेचन का नाम ही वास्तव में क्या है, यहाँ पर तारतम्य है। तो आइए इस प्रकार से अब शास्त्र के अंतर्गत से हम खोज करने की आज लोग मतलब धरती में कईयों साधुजन, कईयों तीर्थंकर, कईयों यहाँ पर पैगंबर शास्त्र के अंतर्गत से ही परमात्मा के खोज कर रहे हैं। तो क्या वास्तव में अब शास्त्र के माध्यम में खोज तो कर रहे हैं, तो क्या प्राप्त नहीं करेंगे ब्रह्म को?
तो यहाँ पर थोड़ा देखा जाए, हाँ, शास्त्र के माध्यम से ही आज ब्रह्म के खोज करने के प्रयास तो किया जा रहा है, लेकिन एक ही चीज का यहाँ पर कमी हो रहा है, वो कमी क्या है? वो विवेचन का कमी। शास्त्र में ब्रह्म के विषय में बताए तो बहुत सारे हैं, लेकिन उस ब्रह्म के विषय में थोड़ा विवेचन न होने के कारण आज धरती में सब क्या हो रहा है, उस अब्रह्म को ही ब्रह्म मान करके बैठने के लिए यहाँ पर आज बाध्य हो रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर आइए इस प्रकार से देखा जाए तो अब पूर्ण ब्रह्म परमात्मा को प्राप्ति करने के लिए अब पूर्ण ब्रह्म परमात्मा है कहाँ, तो शास्त्र के अंतर्गत से कैसे हम प्राप्ति कर सके? तो शास्त्र में इस प्रकार से कयो भविष्य किया हुआ है, कयो भविष्यवाणी बताया गया है कि इस तरह से मोक्ष होने के मार्ग है कहाँ पर। तो यहाँ पर हम देखा जाए स्वयं व्यास जी ने भी इस चीज को यहाँ पर पुष्ट रूप से बताया है कि वास्तव में ब्रह्म की प्राप्ति कैसे कर सकते हैं। हम यहाँ पर देखा जाए कि भगवान व्यास जी ने शास्त्र के माध्यम से बताए कि अवाविनो भविष्यन्ति मुनयो ब्रह्म रूपिण उत्पन्याय कलियुगे प्रधान पुरुषाशय कथा योगेन तान सर्व पूज्यसन्ति मानव तत्पूजा प्रभावेणैव जीव सृष्टि उद्धारणम। तो ये बात यहाँ पर व्यास जी ने जयमुनि को बताया कि भविष्य में कौन आने वाले हैं, इस तरह से ब्रह्म मुनि आने वाले हैं। तो जयमुनि ने यहाँ पर व्यास जी को क्या, क्या आप ब्रह्म मुनि नहीं हो? तो व्यास जी बताते नहीं, मैं मुनि हूं, लेकिन मैं ब्रह्म मुनि नहीं हूं। तो यहाँ पर आप बताते आप ब्रह्म मुनि कैसे नहीं और भविष्य में आने वाले ब्रह्म मुनि कैसे हुए? तो यहाँ पर व्यास जी बताते जो भविष्य में आने वाले जो ब्रह्म मुनि है उनका तो पूजा से ही क्या होने वाला है, संपूर्ण जीव का उद्धार होने वाला है। तो ऐसा क्या बात है कि मतलब आने वाले भविष्य में जो ब्रह्म मुनि आने आने वाले हैं उनके माध्यम से सारा सृष्टि पार हो जाएगा, जीव का सारा उद्धार हो जाएगा। तो व्यास जी बताते जो उनके पास है वो मेरे पास नहीं है, मैं भी उस चीज़ को प्रतीक्षा कर रहा हूँ। तो वास्तव में क्या चीज़ को प्रतीक्षा कर रहे हैं? तो यहाँ पर आप व्यास जी बताते हैं कि देखना इस धरती के अंतर्गत में <clears throat> कईयों शास्त्र का यहाँ उद्गम तो हुआ है, कईयों शास्त्र के यहाँ वर्णन तो हुआ है, लेकिन वास्तव में जो मोक्ष होने का जो तत्व है ना, वो मोक्ष होने का तत्व वास्तव में किन के पास है? वो इन्हीं ब्रह्म मुनि के पास है। तो इसलिए यहाँ पर कहते हैं कि जिस तरह से धरती से मतलब यहाँ पर पानी को ऊपर खींचना हो तो यंत्र का जरूरत पड़ता है, इसलिए यहाँ पर का जिस जीव को ऊपर खींचना हो तो मंत्र का जरूरत होता है। तो इसलिए यहाँ पर जो व्यास जी ने पहले ही बता चुके हैं कि इस धरती के अंतर्गत में यहाँ पर कईयों मंत्र है, यहाँ पर कईयों शास्त्र के अंतर्गत में कईयों मंत्र है, उसमें से यहाँ पर साढ़े सात करोड़ मंत्र व्यास जी ने बताए। सप्तकोटि महामंत्र चित्त विभ्रम कारक एक एव परो मंत्र कृष्णत्य क्षरद्वयम। तो यहाँ पर व्यास जी ने बता दिया कि यहाँ पर सात करोड़ मंत्र यहाँ पर है, तो उसमें से यहाँ पर क्या है, एक कृष्ण, दो अक्षर कृष्ण मंत्र ही क्या है, वो पार करने का मंत्र है। तो बाकी जितने भी मंत्र है वो तो चित्त को भ्रमित करने वाले हैं। तो ये मतलब जो कृष्ण अक्षरी मंत्र है ये कौन सी मंत्र है? यहाँ पर देखा जाए तो धरती में कृष्ण का मंत्र तो और भी कई है, इसलिए ये कौन सी मंत्र है? तो यहाँ पर व्यास जी बताते हैं कि ये मंत्र वो मंत्र है जो श्री ब्रह्म जो मुनि है उनके पास ही है। तो यहाँ पर सीधा व्यास जी मिले फिर भविष्य कहा कि ये कौन सी मंत्र है, तो बोलते हैं मंत्र चिंतामणि प्रोक्ता षोडशाणी महामनु ब्रह्म प्रियानम सानिध्यनम ददत्यो न संशय। जो एक सोलह अक्षरी जो कृष्ण मंत्र है, जो वो कृष्ण मंत्र ही वास्तव में क्या है, दुनिया को पार मतलब पार उतारने वाले मंत्र है। तो ये दुनिया को पार उतारने वाला मंत्र ही वास्तव किसके पास है, ये, ये ब्रह्म मुनि के पास है। तो इसलिए इसमें कोई शंके नहीं है, मतलब ददत्यो न संशय, इसमें कोई शंका नहीं है करके यहाँ पर व्यास जी ने इस प्रकार से बताए हुए हैं। तो <clears throat> इसी प्रकार से यहाँ पर जिस मंत्र जो ब्रह्म मुनि के पास है तो उसी मंत्र को ही वास्तव में यहाँ पर तारतम मंत्र करके कहा है। तो इसलिए ये वास्तव में तारतम मंत्र है क्या, इस कैसे पार तारेगा? तो वास्तव में तारतम मंत्र है क्या? तो इसको भी यहाँ पर स्कंद पुराण में यहाँ पर बताया गया है कि प्रबुद्धम तारकम तत्वम मायातीतम सनातनम सत्यम सत्यम पुनः सत्यम कृष्ण नाम ही केवलम। तो यहाँ पर इस प्रकार से पृष्ठ रूप में बताया हुआ है कि वास्तव में तारतम क्या है, ये तो मायातीतम, माया से भी परे जो कृष्ण तत्व है, जिसको पुराणों में अक्षरातीत करके भी कहा, कृष्ण एव अक्षरातीत सच्चिदानंद लक्षणम। जो अक्षरातीत पूर्ण ब्रह्म परमात्मा श्री कृष्ण है, जो पूर्ण है, तो उन्हें पूर्ण ब्रह्म परमात्मा मतलब श्री कृष्ण का नाम ही वास्तव में क्या है, वही वास्तव में तारतम है। तो इसलिए उन्हें पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के दिए हुए जो ज्ञान ही वास्तव में क्या है, तारतम ज्ञान है। तो शास्त्र में यहाँ पर ये पर भी बताया गया हुआ है कि तो शास्त्र में बताया हुआ है जिस प्रकार से ब्रह्म जिस प्रकार से शक्तिवान है, ब्रह्म का नाम भी उतना ही शक्तिवान है करके शास्त्र में इस प्रकार से बताया गया है। तो इस प्रकार से हम यहाँ देख सकते हैं कि जिस प्रकार से पूर्ण ब्रह्म परमात्मा जो उनका जो ज्ञान है, तो उनका ज्ञान ही वास्तव में क्या है, ये तारतम ज्ञान यहाँ पर प्रस्तुत हुआ है। तो इस प्रकार से शास्त्र ने तारतम का महत्व इस प्रकार से बताया हुआ है कि अब इस दुनिया में, इस धरती में यहाँ पर क्या करने वाले, तारतम ही सबको मोक्षदायक मंत्र है करके इस प्रकार से बताया है। तो व्यास जी ने इस प्रकार से पूर्ण रूप से कईयों शास्त्र के माध्यम से यहाँ पर इस बात को यहाँ पर पुष्टि करके बताया। तो आइए भक्तजन, तो इस प्रकार से हम अब आगे देखा जाए तो अब तारतम वास्तव में क्या करता है, इसी अंधकार को ही यहाँ पर मिटाने के ये कार्य तारतम्य में बताया। आज तक धरती में जितने भी कलंक है, धरती में जितने भी यहाँ पर अज्ञान है, तो वो पूर्ण अज्ञान को मिटाने के वास्ते ही वास्तव में यहाँ पर तारतम का अवतरण हुआ है। तो यहाँ पर महामती प्राणा जी वाणी के माध्यम से भी कहते हैं कि उत्कंठा नव रहे कहनी जो कीजे तारतम न विचार जी। तो जो यहाँ पर तारतम का पूर्ण रूप से विचार करेंगे तो उसके मन में ऐसे कोई भी इच्छा नहीं रहेगा, कोई भी शंका यहाँ पर नहीं रहेगा। तो ऐसे तारतमनु अजवालु लयने आव्या आपणामा आधार जी। तो ऐसे तारतम को लेकर के यहाँ पर पूर्ण रूप में कौन आए, इस धरती में साक्षात धाम धनी स्वरूप यहाँ पर आए हुए हैं। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि इस पूर्ण ब्रह्म परमात्मा यहाँ पर कब और कैसे आने वाले हैं, इस चीज को भी यहाँ पर व्यास जी ने पहले भविष्यवाणी कर चुके हैं। तो स्वयं व्यास जी यहाँ पर बताते कि अब कब यो परमात्मा इस धरती में उस ज्ञान के लिए कब अवतरण होंगे। तो व्यास जी बताते हैं कि दिव्य ब्रह्मपुरस्य ब्रह्मदैतस्य वासना तासा मेका च परम सुभाग सुंदर प्रिया मरु देशे कुले सुदे निरुपम सा धरिष्यति चंद्र नाम पुमाम लोके हरिस्तस्य शुभाम गतिम। इस प्रकार से यहाँ पर पहले व्यास जी ने भविष्य कर चुके हैं कि इसे दिव्य ब्रह्मपुर धाम से उस दिव्य शक्ति यहाँ पर धरती में आने वाले हैं। कहाँ पर? मरुदेशे कुले शुद्धे, यहाँ पर मारवाड़ देश में जो विक्रम संवत सत्रह सौ मतलब सोलह सौ अड़तीस में यहाँ पर जो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा को शक्ति लेकर के यहाँ पर अवतरण होने वाले है करके इस प्रकार से भविष्य किया हुआ है। तो उन्हीं स्वरूप यहाँ पर धरती में आकर के यहाँ पर सुंदरी नाम करके सुंदर बाई के रूप में यहाँ पर धरती में यहाँ पर आए। तो वो सुंदर बाई जिसका नाम यहाँ पर देवचंद्र रूप में हमने जाना, तो वो देवचंद्र महाराज जो है उन्होंने यहाँ पर अब अपने जीवन में 40 साल तक उन्होंने अपने जीवन में पूर्ण ब्रह्म परमात्मा को खोज किए। 40 साल के अंतर्गत में उन्होंने कईयों शास्त्र के अंदर किए, कईयों मनन किए, कईयों चिंतन किए। तो संपूर्ण धरती में जितने भी शास्त्र है सबको टोटल के देखा, को शास्त्र के अंतर्गत में बहुत सारे खोज किए, लेकिन 40 साल तक भी यहाँ पर सदगुरु महाराज जी को पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का पूर्ण लक्ष्य नहीं हुआ।
तो इसलिए यहाँ पर शास्त्र के अंतर्गत देखा जाए, देखो तो शास्त्र के अंतर्गत में यहाँ पर पूर्ण सदगुरु महाराज ने चालीस साल तो खोज किया, लेकिन फिर भी पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का पूर्ण परिचय सदगुरु महाराज को यहाँ पर नहीं हुआ। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप किस प्रकार से सदगुरु महाराज जी को पूर्ण यहाँ पर परमात्मा का प्राप्ति मतलब किस प्रकार से हुआ, इस चीज को भी यहाँ पर शास्त्र ने दर्शाया हुआ है। जब सदगुरु महाराज जी ने शास्त्र के अंतर्गत देखा कि शास्त्र में भी हमने कईयों शास्त्र देखे हैं, चार वेद, चार उपवेद, कईयों इस प्रकार से यहाँ पर छह शास्त्र, एक सौ आठ उपनिषद और अठारह पुराण, यहाँ पर कईयों शास्त्र का अवतरण हुआ है। तो सदगुरु महाराज ने प्राय सभी शास्त्र को टोटलते टोटलते वहां पर देखे, लेकिन वहां पर उन्होंने पूर्ण ब्रह्म का परिचय नहीं पाया। तो हम यहाँ पर इस तरह से पूर्ण रूप से भागवत के माध्यम से भी हम देखा जाए, भागवत के अंतर्गत में हम देखा जाए तो भागवत संपूर्ण शास्त्र का पूर्ण निचोड़ माना है। भागवत के अंतर्गत में एक प्रसंग आता है जो व्यास जी ने पहले चार वेद का रचना किए, चार उपवेद का रचना किए, फिर छह शास्त्र का रचना किए, एक सौ आठ उपनिषद का रचना किए और उसके बाद सत्रह पुराण यहाँ पर बनाए, फिर भी उनके मन में पूर्ण संतोष नहीं रहा। तो उनके अंतर्गत में पूर्ण संतोष नहीं हुआ। तो यहाँ पर फिर नारद जी आकर के देखते, व्यास जी का असंतोष देखते, तो यहाँ पर असंतोष क्यों? तो फिर नारायण नारद जी ने संपूर्ण शास्त्र को टोटल के देखा तो उन्होंने बताया कि हे व्यास जी, वास्तव में आपको पूर्ण रूप से असंतोष होने का पूर्ण कारण क्या है कि यहाँ पर मोक्ष का वास्तविक कारण है ही नहीं, मोक्ष तत्व वास्तव में है ही नहीं। तो यहाँ पर आपने जोन कृष्ण तत्व जो मोक्ष का कारण होना था, जो सर्व कारण मतलब सत्य में भी सत्य, जो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का नाम ही वास्तव में क्या नहीं है, आपके शास्त्र के अंतर्गत में नहीं है। तो फिर व्यास जी ने सत मतलब यहाँ पर नारद जी के माध्यम से फिर चतुर् स्वर के मतलब भागवत यहाँ पर श्रवण किए और वो भागवत के माध्यम से फिर यहाँ पर एक मोक्ष के मार्ग उन्होंने यहाँ पर दर्शाने तो दर्शाया, लेकिन यहाँ पर फिर उन्होंने वो भागवत सुखदेव महाराज जी को यहाँ पर दिए। अब सुखदेव महाराज जी ने उसी भागवत के अंतर्गत में और निचोड़ के रूप में वहां पर उन्होंने दसम स्कंद रखे। तो उस दसम स्कंद के अंतर्गत में भी वहां पर नब्बे अध्याय है, नब्बे अध्याय में भी वहां पर पैंतीस अध्याय है, तो पैंतीस अध्याय में भी वहां पर जो तीस अध्याय वहां पर ब्रज का वर्णन है, तो रास वहां पर क्या किया, मतलब पांच अध्याय में रखा। तो संपूर्ण जितने भी शास्त्र है तो संपूर्ण शास्त्र का निचोड़ी वास्तव में क्या बताया, रास बताया। तो उस रास को पूर्ण रूप से अब यहाँ पर सुखदेव महाराज ने वर्णन करने के लिए आगे बढ़ रहे थे, लेकिन बढ़ते बढ़ते परीक्षित के प्रश्न के कारण वो रास भी यहाँ पर पूर्ण नहीं हो पाया। देखना, तो आज तक जितने भी धरती में जितने भी शास्त्र है, जितने भी शास्त्र के निचोड़ से भी हमने निचोड़ रूप में यहाँ पर देखा, तो उस निचोड़ में भी जो रास का वर्णन है वो रास का वर्णन भी यहाँ पर पूर्ण रूप से नहीं हो पाया।